तो प्यारे विद्यारतियो, नमस्कार अप्लोट वने वाले वीडियो बराबर मिलते रहें दोस्तों मैं जो आपको प्रस्ण और उनके उत्तर बता रहा हूँ इसको दोस्तों आपको पता होगा कि आपके स्कूल से आपको दो किताबे अर्थसास्तर विसे कि दी गई होगी भाग एक जो किताब होगी उसका नाम होगा वो समझ्टी अर्थसास्तर के उपर होगा दोस्तों आज जो मैं आपको कोश्ण बता रहा हूँ यह दोस्तों बिल्कुल सो प्रतिसत आपके पेपर में जिस पेपर को आप मोबाल स्क्रीन पर देख रहे हो आपके इस पेपर में पूरी तरह से चप चुके हैं तो आप चाहे जितना जूम इन जूम आउट करके इसको देख सकते हो तो चलिएगा दोस्तों सुरुआत करते हैं आज के इस पेपर की वो देखते हैं कि दोस्तों आपके अर्थसास्तर में से कौन-कौन से परस्त पूचे जाएंगे तो इसको हम पाठवाई समझ रहे हैं तो स सबसे पहले जिस किताब के हम बात कर रहे हैं वो किताब है भाग एक जिसका के नाम है वियस्टी अर्थसास्तर तो दोस्तों इस किताब का पहला पाठ है वियस्टी अर्थसास्तर एक परीचे सामानी अर्थ व्यवस्ता जी हैं दोस्तों क्या नाम है इसका आपके पास में जो भी कुणिक गाइट है उसमें से आप इसको देख लीजीगा यह सपार्ट का नाम है ब्याष्टी अर्थसास्त्र एक परीचे सामान अर्थव्यवस्ता तो दोस्तो इस पार्ट के अगर बात की जाए तो इस पार्ट में से दोस्तो एक तो दूअंका एक प्रस्न पूछा नम्र का एक प्रस्न होगा और दोस्तो तीन नम्र का एक प्रस्न होगा तो कुन-कुन से इसलिद्धोर सब्धेर को इसके पहलए यह स airflow क्यों। के से कहते हैं К spl2 अगको मैं प्रसंद पूचा जाएगा के वियस्टी अर्तिसास्तर किसे कहते हैं तो दोस्तों इसका उत्तर आपको कुछ इस परकार से लिख देना पूरा यहां से यहां तक यह चैनल winning लेखेँ इस परकार से यह हैंutels यहां से हो तो कफिन आप इसकी परिवासा लिख लीजेगा तो ये दोस्तो वेरी मोश्ट आयम पी मत समझेगा दोस्तो बिलकुल आपकी परिक्चाव में ये कोस्चन आच चुका है बिलकुल आप इसको अच्चे से याद जरू कर लीजेगा दोस्तो अगला जो कोस्चन होगा दूंग में उसकी यत्वा में वो यह होगा कि पुंजिवादी अर्थव्यवस्ता किसे कहते हैं दोस्तों पुंजिवादी अर्थव्यवस्ता किसे कहते हैं तो वेसे तो आप चाहे तो यह वाली परिवासा आप इसको याद कर सकते हो अगला जो पुंजिवादी अर्थव्यवस्ता किसे कहते ह वो पुझीवादी अर्थव्यवस्ता कहलाती है तो दोस्तों इसको इस प्रकार से पूरा नोट कर लेना है पुझीवादी अर्थव्यवस्ता की परिवासा भी आपको यह याद कर लेनी है मैंने जो वोल के बता है उसको याद कर लो यह वाली कर लो बात एक है तो दोस्तों म अगला जो दो अंक में पूचा जाएगा वो ये होगा कि समाजवादी अर्थवयवस्ता किसे कहते हैं अब आप यहां पर यह कंफूज हो रहे होंगे कि सर इस पार्ट में से तो सिर्फ दो अंक का एक ही प्रसन पूचा जाएगा फिर आपने दो प्रसन तो ऊपर बता दिये क्यों बताए जा रहे हैं तो देखिएगा दोस्तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि मैं कोई भी कमी रखना नहीं चाहता हूं क्योंकि हो सकता है कि दोस्तो ऊपर जो प्रसन बताए मैंने वो वेरी मोश्ट है तो आप कम से कम मैं तुम्हें सिर्फ इसमें से तीन सकते हैं तो अगला जो दिया गया है समाजवादी अर्थव्यवस्ता किसे कहते हैं दोस्तों इसकी भी में परिभाषाब बिल्कुल यह आसान तरीके से बोलके बता रहा हूं तो सुनिएगा ऐसी अर्थिवयवस्ता जिसमें उत्पादन के सभी सहतनों पर समाज का स्वामित होता है या सरकार का स्वामित होता है समाजवादी अर्थिवयवस्ता कहलाती है तो दोस्तों मैंने पूझी बादी और समाजवादी अर्थिवयवस्ता की दोनों ही परिवासा है बहुत सरल तरीके जिसमें पूंजी वादी और समाज वादी दोनों अर्थ व्यवस्ता है, सम्मिलित रूप से पाई जाती है, मिस्रित अर्थ व्यवस्ता खेलाती है, तो दोस्तो इस पार्ट के ये तो हो चुके दो-दो अंक वाले प्रसन जी है, दोस्तो, दो-दो अंक वाले सभी प्रसन में रट लो रट आमार लो नहीं तो फिर पेपर में बेटके रो गए आप के सर ने जो बताया था वो हमने याद नहीं किया तो बिल्कुल आप इसको अच्छे से रट जाओ आभी तक जो हुआ है आपने देखा होगा कि हिंदी के वीडियो में भी में जो जो कोश्चन बताये थे 100% आये है और 100% पूरे पेपर में में मिले मिलाल किया है तो बिल्कुल आप उसी तरह से तयारी कीजीगा तो आप आगे यहाँ पर देख सकते हो ब्यश्टी अर्तसास्ति और समश्टी अर्तसास्ति में आपको अंतर याद कर लेने हैं दोस्तो यह मैंने बहुत सारे अंतर जाट के इसका स्क्रीन सोट यहाँ पर ले लिया है तो आपको दोस्तो जो जो अंतर सरल सरल लगते हैं कम से कम आप चार अंतर याद कर लें दोस्तो इसमें से इसमें से आपको क्या करना है कि कम से कम आपको चार अंतर याद कर लेने हैं व्यश्टी और समश्टी में दोस्त जब अर्थतसास्तर हम समझी रहे हैं तो मैं इन दोनों का मतलब भी आपको बता देता हूँ दोस्तों विश्टी को समझ का मतलब होता है शोश में जाने कि छोटा जोटी-चोटी चीजों को अद्यन करता है jakiś विश्टी अर्थत Wish निते हो समज्टी का मतलब होता कि अंग्री म से लेख सकते हो तो आप पूरा इसको देख लीज़ेगा ब्याश्टी का मतलब चूटा होता है यह मैंने आपको बता दिया है तो मिद करता हूँ कि दोस्तो आपने इसको भी नोट कर लिया होगा अच्छे से और दोस्तो एक बात और में आपको बता देना चाहता हूँ कि सब्र present Portal आइओ अधो में दोस्तों लेग लेकि घर सबना कंद दॉक्त को वंच समझागे के आपको पेपर में आप पच्ता होगे दोस्तो अगला जो कोश्चन दिया गया वियस्टी अर्तसास्तर की विश्चता आपको याद कर लेनी है तो ये भी दोस्तो आपसे तीन अंग का पूचा जाएगा और इसी के अलावा दोस्तो अब ज़्यादा इसमें से खुछ भी याद आपको नहीं करना है सिर्फ आपको ये नी चीजों को याद कर लेना है दोस्तो अभी तक हमने वियस्टी अर्तसास्तर वाला पार्ट देगा पार्ट एक दोस्तो इस पार्ट में से आपको दो नम्मर का एक प्रसन आएगा और तीन नम्मर का एक प्रसन आएगा जो कि मैंने आप तो दोस्तो इसमें अगर देखा जाए वो बोक्ता की व्यावार का सिद्धान तो इस वाले पार्ट के कौन-कौन से से प्रस्न है दोस्तो वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ तो सबसे पहला जो पार्ट का प्रस्ण होगा दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ थोड़े बहुत ये पेंच इदर उदर हो गए है इस वज़े से समझने में दिक्कत आ रही है तो आप देख सकते हो दोस्तों अगला जो पार्ट होगा उस पार्ट का नाम क्या है मैं आपको यहाँ पर लिख के बता देना चाहता हूँ वो यहाँ से शुरू होता है आप इस चेज़ को पर ध्यान मत दीजेगा तो देखिएगा दोस्तो पार्ट कुछ इस प्रकार से आपका आप क्या लिख लेना है वो भोक्ता के व्यावार का सिद्धान्त क्या प्रसन होगा दोस्तो वो भोक्ता के व्यावार का सिद्धान्त ये पार्ट का नाम होगा दोस्तो अब आगे अगर देखा जाए तो इस में से आप से एक तो दो अंका प्रसन पूचा जाएगा और एक दोस्तो चार अंका प्रसन पूचा जाएगा अगर दोंक वाले प्रसनों की बात करें तो एक तो प्रसन यह याद कर लो आप के पूरती किसे कहते हैं या पूरती से क्यातात पर यह तो इस प्रसन को आप बिल्कुल ये वाली परिवासा भी आप मांग की लेख सकते हो दोस्तो आपको इस अध्याई में से क्या करना है दो प्रसंट तो यह का याद करना है कि मांग किसे कहते हैं और पूरती किसे कहते हैं दोनों ही प्रसंट दोस्तो वेरी-वेरी मोश्ट आयम पी जो की दो-दो अंक में किसी एक वस्तु की जगे पर दूसरी वस्तु सात में खरीद ना चाहे कैसी वस्तु से वस्तु सेवागी विविन मातराव के परिवर्तन होने से जैसे कि आप समझ सकते हो जैसे कि किसी ने बीडी का बंडल लिया यानि कि उसको सिगरेट पीना तो साथ में उसको माच चीज भी लेना पड़ेगा इसको आड़ी मांग कहते हैं अब अगर देखा जाए दोस्तो तो यहाँ पर दो अंक में यह दो परसन और बिल्कुल आपको अच्छे से समझ लेना है प्रतिस्तापन वस्तुए किसे कहते हैं यह दोस्तो बिल्कुल आपसे दो अंक में पूचा जाएगा क्या परसन है दोस्तो प्रतिस्तापन वस्तुए किसे कहते हैं दोस्तों प्रतिस्तापन वस्तुए किसे कहते हैं तो क्या लिखा है इसको एसे लिख सकते हो एसी वस्तुए जिनको एक दूसरे के स्थान पर प्रियोग किया जा सकता है प्रतिस्तापन वस्तुए कहलाती है इसकी परिवास आप चाहे तो यह वाली याद कर सकते हो या जो मैं बोल के बता रहा है वो वाली भी आप याद कर सकते हो कैसी वस्तुए एसी वस्तुए जिनको एक के इस्तान पर दूसरी का उप्योग किया जा सकता है उसको हम प्रतिस्तापन वस्तु कहते हैं मान लिया कोई चाई का ज़्यादा सोकी ने चाई की जगे कभी कभी कोपी भी पी लेता है और उसी प्रकार से मान लिया है दोस्तों कि कोई बीडी का नसा करता है यानि कोई वक्ते बीडी पीता है बीडी की जगे दोस्तों कभी कभी सिग्रेट से भी अपना काम चला लेता है दोस्तों इस प्रकार की मांग को कहते हैm प्रतिस्तापन वस्तू है अब दोस्तों अगली उसे परफॉर्ट क्атल से मतलब है पेटोल आपको मजबूरी में लेना पड़ता है दोस्तों इसको कहते हैं पूरराक वस्तू है जैसे कि मान लिया कोई बीडि पीता है वो दोस्तों इसको मजबूरी में माचिस जरू साथ में लेनी पड़ेगी क्योकि अगर माचिस नहीं होगी तो बीडि क्या मोलियाDING है, बीडि किस से जलाएगा वो दोस्तों इस प्रकार से आपको समझ लेना पूरक वस्तोय किसे कहते हैं प्रतिस्तापन वस्तोय किसे कहते हैं दोस्तो ये जो प्रसने थे ये सभी दोधवंग के आपके अध्याई दो के हो चुके हैं अध्याई दो जिसका की नाम है उब्वोक्ता के व्यावार का सिद्गान तो इसके दोधवंग वाले सभी प्रसने म आपको बता दिये हैं अब दोस्तों इस अध्याई में से हमको देखना है एक चार नमर वाला प्रसन चार नमर वाले प्रसने में से दोस्तों मैं सबको पेले-पेले बेरी मोश्ट आयंपी प्रसन बता देता हूं दोस्तों यह रहा बेरी मोश्ट आयंपी प्रसन जो कि आपसे चार नमर में पूचा जाएगा मांग के नियम की मानिता है लिए दोस्तों मांग के नियम की मानिता है क्या है ये पूरी आपको लेक लेनी है सबसे पहले तो मैं आपको मांग का नियम समझा देता हूँ मांग है क्या तो दोस्तों इस पार्ट में से आपकी जो पूरा टोटल ओवराल है वो दो ही सब्दों की चर्चा की गई है दोस्तों एक पो मांग और एक पूर्थी तो दोस्तों मांग क्या होती वो भी यह मैं आपको बता देता हूँ हम सभी क्या है अपने देखा होगा आप जबी भी किसी दुकान पर जाते हो अप उससे क्या केते हो उससे विक् पूर्ति को समझगें लेना है यानिकि मांग दोस्तों को भुखत थैंट कि हम सभी से संबदित है पूरति जो है दुक्तर विक्रेता या उत्पादक से संबदित है दोस्तों यहां से आप मांग की नियम की मानिता यह याद कर सकते हो बिल्कुल ही सरल तरीखे से दी गई है और मैंने दोस्तों आपके लिए वहीं चटा है जो सबसे ज्यादा सरल था और किताबों में भी मैंने देखा पर जहां से मुझे सरल लगा वहीं मैं आपको बता रहा हूं और आगे जो है दोस्तों आपको यह वाला तो चाहे तो आप कर सकते हो अगर आप थोड़े गीपिन ने क्या बताया था उन्होंने ये कहा था कि निमने कोटी की वस्तों की उपर मांग का नियम लाकू नहीं होता है इसे ही उन्होंने क्या कहा था गीपिन की वस्तों ये कहा था जैसे की चावल वाजरा इस टाइप की उधारन देखिया आप समझ सकते हो पूरा यहां की शुरुवात कर रहे हैं अगले अध्याय का नाम जो है दोस्तो वो क्या होने वाला है मैं आपको बता देना चाहता हूँ अगला जो अध्याय होगा वो है उत्पादन तता लागत तो उस अध्याय का नाम क्या दोस्तो उत्पादन तता लागत आप दोस्तो वेश्टी अर् करनी बात है कि चार नमर का प्रस्थन पूछा जाएगा वह दोस्तो एक बात और मैं आपको बता दू कि मैं इसमें से चार नमर का ही प्रस्थन बताने वाला हूँ जी आँ दोस्तो इस को लश्ब आत दोस्तों का पूरा ये समझे कि बहुत ही अच्चा पेपर आपका जाने वाला है दोस्तों अगर अध्याई दीन की बात की जाया जिसका कि नाम उत्पादन तता लागा थे दोस्तों इस पार्ट में से मैं आपको फिर से बता रहा हूँ कि आप सिर्फ इस कोस्चन को आप अच्चे से याद कर लीजीगा ये कोस्चन दोस्तों बिल्कुल आप से इसी प्रकार से पूरा पूछा जाएगा क्या दियागा है दोस्तों यहाँ पर आप समझ सकते हो इस तेर लागत तथा परिवरतन जिलागत में अंतर आपको लिखना है दोस्तों इस प्रकार से यह वाला question ज़रूब आप याद करके जाएगा दोस्तों और इसके बाद में इसके बाद में आपको जब पेपर हो जाता है इसके बाद में प्लीज हार मैं आपके कमेंट के बेस अबरी से इंतिजार करता हूँ प्लीज आप इस वीडियो को देखने के बाद में अगर आपके पेपर में ये प्रसन आता है तो बिल्कुल आप कमेंट करके जरूब पूच और दोस्तों अगर आपको ये लगता है कि सर हम तो इसके अलावा एक दो कुस्चन और भी कर लेंगे याद तो आपको क्या करना है दोस्तों कि और आपके लिए निस आप बता देता हूँ जो कि आपको याद कर लेने हैं इस्तिर लागत वो लागत होती है जो किसी भी कारिक को सुरू करने में या कोई सी भी फर्म को सुरू करने में एक बार आपको लगानी पड़ती है। दोस्तो अगर आप वहाँ पर कच्चा माल की मात्रा बढ़ा होगे उत्पादन बढ़ाने के लिए दोस्तो आपको क्या करना पड़ेगा कच्चा माल की मात्रा बढ़ानी पड़ेगी तो जैसे जैसे आपका उत्पादन बढ़ेगा वैसे वैसे परिवर्तन सी लागते परिव के लिए अर्थ सास्तर वेरी टप सबडेक्ट आप सभी के लिए है अर्थ सास्तर को आप कम जो हर मस समझेंगा दोस्तों अच् Holz यह समझ यहागर कि अच्छ अच्यो के पसीने छूड़ जाती है अर्थ सास्तर को समझने यह पार्ट बन हो चुका है और अगला जोगा दो तीन और चार दोस्तों अगले तीन वीडियो पहुती जल्दी मैं अपलोड करने की कोशिस करूँगा क्योंकि दोस्तों मुझे भी प्रस्ण चाठने में थुड़ा परिशानियों का सामना करना दोस्तो आगले वीडियो भी आपको जल्द ही प्रोवाइट करवा दिये जाएंगे तब तक आप इन कोस्चन को ज़रूर बहुत अच्छे से याद कर लीजेगा जो जो मैंने बेरी मोश्ट बता हैं बिल्कुल दोस्तो आपके परिक्चाव में यही कोस्चन बेटने वाले है दोस्तो आपके साथ में इस वीडियो से में विदाले तो नमस्कार